नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अतुल और ये है सैमसंग गैलेक्सी F15 5G। दोस्तों, अगर आपने इस फोन को परचेस किया है या अगर आप इसे परचेस करने वाले हो तो जैसे ही आप अपने फोन में सेटअप कंप्लीट करोगे उसके तुरंत बाद आपको चेंज करनी है ये 20 सेटिंग्स। इन सभी 20 सेटिंग्स को चेंज करना काफी जरूरी है आपके फोन के सेफ्टी, सिक्योरिटी, प्राइवेसी और प्रोडक्टिविटी के लिए। तो अगर आप अपने फोन को बेहतर तरीके से यूज करना चाहते हो तो आपको चेंज करनी है ये सभी 20 सेटिंग्स। तो आइए दोस्तों, चेंज करते हैं इन सभी 20 सेटिंग्स को वन बाय वन। अगर आपने अपने फोन में फेस अनलॉक को इनेबल किया होगा तो आपने गौर किया होगा, जब भी आप अपने फोन को फेस से स्कैन करके अनलॉक करते हो तो आपका फोन अनलॉक तो हो जाता है, लॉक भी खुल जाता है, लेकिन आपको एंड में करना होता है स्वाइप अप, तभी आप अपने फोन को यूज कर सकते हो। लेकिन अगर आप चाहो तो बिना स्वाइप अप के भी अपने फोन को डायरेक्ट अनलॉक कर सकते हो, आपको एंड में स्वाइप अप नहीं करना पड़ेगा। तो उसके लिए आपको जाना है सेटिंग्स में, सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी में, बायोमेट्रिक्स में, फेस पे टैप कीजिए और यहाँ पे होगा स्टे ऑन लॉक स्क्रीन, आपको इस ऑप्शन को ऑफ करना है। इसके बाद अगर आप अपने फोन को फेस से स्कैन करके अनलॉक करोगे तो आपको एंड में स्वाइप अप नहीं करना पड़ेगा, आपका फोन हो जाएगा डायरेक्ट अनलॉक। आप देख सकते हो इस तरीके से बिना स्वाइप अप किए। जैसे कि आपको पता होगा, अगर आपको इस फोन में टॉर्च को ऑन करना हुआ तो आपको जाना होगा कंट्रोल सेंटर में और यहाँ पे है टॉर्च का ये ऑप्शन, आपको टॉर्च के टॉगल पे टैप करना है, टॉर्च ऑन हो जाएगा। लेकिन जो टॉर्च की ब्राइटनेस है मैक्सिमम पे सेट नहीं की गई है, तो अगर आपको मैक्सिमम पे सेट करना है टॉर्च की ब्राइटनेस को तो आपको टॉर्च के टॉगल पे लॉन्ग टैप करना है और फिर यहाँ पे आपको मिलेंगे अलग अलग स्लाइडर। ये है लेवल 1, 2, 3, 4, 5। तो आपने 5 पे सेट कर दिया है, तो जब भी आप अब टॉर्च को ऑन करोगे अब आपको मिलेगा मैक्सिमम ब्राइटनेस टॉर्च में। अगर आप अपने होम पेज पे करोगे स्वाइप डाउन तो आपको मिलेगा यहाँ पे क्विक टॉगल और इसे कहते हैं टॉप बार। टॉप बार में आपको यहाँ पे शो करते हैं 6 क्विक टॉगल और आपको यहाँ पे उन्हीं टॉगल्स को प्लेस करना है जो आप ज्यादातर यूज करते हो, ताकि आप क्विकली उन टॉगल का यूज कर सको। तो अगर आपको इन्हें चेंज करना है तो आपको स्वाइप डाउन करना है, पेंसिल के आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे आपको लेंगे दो ऑप्शन, टॉप और फुल। आपको टॉप के नीचे मिलेगा एडिट का ऑप्शन, उस पर टैप कीजिए। तो मान लीजिए मुझे यहाँ पे ऐड करना है मोबाइल डेटा और स्क्रीनशॉट के लिए, तो मैं यहाँ से पहले एयरप्लेन मोड को निकाल दूंगा माइनस के साइन पे टैप करके और इसे भी निकाल दूंगा और यहाँ पे मैं ऐड करूंगा मोबाइल डेटा। आप टैप करके भी प्लेस कर सकते हो, बस आपको टैप करना है इस तरीके से। डन कीजिए। तो आपने जो 6 टॉगल्स प्लेस किए थे अब आपको वही टॉगल्स यहाँ पे शो करेंगे टॉप बार में। आप इनका इस तरीके से यूज कर पाओगे, आप देख सकते हो। आप इस फोन में बिना किसी ऐप को डाउनलोड किए व्हाट्सएप के डिलीट किए गए मैसेज को काफी आसानी से रीड कर सकते हो। तो उसके लिए आपको जाना है सेटिंग्स में, नोटिफिकेशंस में, एडवांस सेटिंग्स में नोटिफिकेशन हिस्ट्री को ओपन करके आपको इस टॉगल को ऑन करना है। अब मान लीजिए व्हाट्सएप में इस कॉन्टैक्ट ने इन मैसेज को डिलीट किया है, लेकिन मुझे नहीं पता ये मैसेज क्या थे। तो अगर आपको भी ऐसे मैसेज को रीड करना हुआ तो आपको जाना होगा सेम सेटिंग्स में और यहाँ पे होगा लास्ट 24 our का ऑप्शन, नीचे ये रहा लास्ट 24 our और यहाँ पे होगा व्हाट्सएप और इसके सामने होगा एरो का आइकन, उस पर टैप कीजिए और यहाँ पे आपको शो करेंगे वो सभी मैसेज जो डिलीट किए गए थे, आप उन्हें टाइम के साथ यहाँ पे एडिट कर पाओगे। इस फोन में आपको मिलता है बाईपास चार्जिंग का शानदार फीचर। बाईपास चार्जिंग का मतलब है कि आप गेमिंग के दौरान अपने फोन को चार्ज कर सकते हो और ऐसे में आपका फोन हीटअप नहीं होगा। तो जब भी आप गेमिंग करोगे तब आप इसका यूज कर सकते हो। तो इसे ऑन करने के लिए आपको जाना है गेमिंग हब में, यहाँ पे होगा गेमिंग हब, इसे ओपन कीजिए, मोर पे टैप कीजिए और यहाँ पे होगा गेम बूस्टर, इसे ओपन कीजिए और यहाँ पे होगा pause USB PD charging when gaming, आपको इसे ऑन करना है। हालांकि ये फीचर आप तभी ऑन ऑफ कर पाओगे जब आप अपने फोन को चार्जिंग में प्लग इन करोगे। और ये काम करता है दो कंडीशन में, एक तो आपका चार्जर होना चाहिए 25 वोट या उसके ऊपर का PD charger और आपके फोन में बैटरी लो होनी चाहिए मिनिमम 20%। इस फोन में आपको मिलता है ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्डिंग का फीचर, मतलब कि आप अपने सभी कॉल्स को ऑटोमेटिकली रिकॉर्ड कर पाओगे और वो भी बिना किसी अनाउंसमेंट के, मतलब कि सामने वाले को पता चले बिना आप उसके कॉल्स को रिकॉर्ड कर पाओगे। तो उसके लिए आपको ओपन करना है इस फोन ऐप को, फिर जाना है सेटिंग्स में और यहाँ पे होगा रिकॉर्ड कॉल्स, आपको इसे ओपन करना है और यहाँ पे होगा ऑटो रिकॉर्ड कॉल्स, आपको इसे ऑन करना है। कंफर्म कीजिए और जो भी कॉल्स आप रिकॉर्ड करोगे आपको शो करेंगे यहाँ पे रिकॉर्डेड कॉल्स में। आप कोई भी कॉल रिसीव करोगे या फिर डायल करोगे तो आपने गौर किया होगा कॉलिंग स्क्रीन पे जो कॉन्टैक्ट का नाम है उसके नीचे उसका नंबर भी शो करता है इस तरीके से। तो अगर आप चाहते हो कॉन्टैक्ट के नाम के नीचे नंबर शो ना करे तो आप इसे हाइड कर सकते हो यहाँ से। तो आपको जाना है फोन ऐप के सेटिंग्स में और यहाँ पे होगा कॉलर इन्फॉर्मेशन, इसे ओपन कीजिए और ये है शो कॉन्टैक्ट्स फोन नंबर्स, इसे ऑफ कीजिए। इसके बाद अब कॉलिंग स्क्रीन पे आपको कॉन्टैक्ट के नाम के नीचे उसका नंबर शो नहीं करेगा, अब आपको यहाँ पे शो करेगा केवल कॉन्टैक्ट का नाम। आपके फोन में कितनी रैम और स्टोरेज अवेलेबल है और कितनी यूज हो रही है, अगर आपको चेक करना हुआ शॉर्टकट तरीके से तो आपको मिलता है यहाँ पे डिवाइस केयर का विजेट। तो इसे इनेबल करने के लिए आपको होम पेज पे लॉन्ग टैप करना है, विजेट्स पे टैप कीजिए और यहाँ पे आपको मिलेगा डिवाइस केयर का ऑप्शन, इस पे टैप कीजिए और यहाँ पे होगा ये दूसरा विजेट, इस पे लॉन्ग टैप करके आपको इसे प्लेस करना है। फिर आपको इस पे लॉन्ग टैप करना है, सेटिंग्स पे टैप कीजिए, इसे कीजिए ब्लैक और यहाँ पे सेट कीजिए 40% और यहाँ पे जो ऑप्शन है स्टोरेज एंड मेमोरी टैप करके आपको सेट करना है how much available, save कीजिए। तो जो नंबर आपको शो कर रहा है मतलब कि इतनी स्टोरेज अवेलेबल है और इतनी रैम अवेलेबल है, आप यहाँ पे चेक कर पाओगे। और इस ब्रश के आइकन पे टैप करके आप जो मेमोरी है उसे क्लीन कर पाओगे, इतनी रैम फ्री हुई है आपको यहाँ पे शो भी करेगा, इस तरीके से आप देख सकते हो। और यहाँ पे होगा ये अपडेट। आप इस फोन में लॉक स्क्रीन को काफी अच्छे से कस्टमाइज कर सकते हो, तो आपको लॉक स्क्रीन पे लॉन्ग टैप करना है, अपने फोन को अनलॉक करना है।
तो अगर आप टाइम पे टैप करोगे तो यहाँ पे आपको मिलते हैं अलग अलग फॉन्ट स्टाइल। इस तरीके से आप फॉन्ट्स को चेंज कर सकते हो। इतना ही नहीं, यहाँ पे आपको मिलते हैं अलग अलग क्लॉक स्टाइल। आपको जिसे अप्लाई करना है उस पर टैप कीजिए इस तरीके से। और नीचे आपको मिलते हैं यहाँ पे कलर। अगर आप चाहो तो जो वेदर है उसे भी शो कर सकते हो, यहाँ पे वेदर का ऑप्शन। इतना ही नहीं, आप जो इसकी साइज है उसे भी चेंज कर सकते हो। आपको इस तरीके से ड्रैग करना है साइज को चेंज करने के लिए और आप इसे इस तरीके से अपने हिसाब से प्लेस कर पाओगे अलग अलग प्लेस पे। इसके अलावा यहाँ पे विजेट का ऑप्शन, तो आप अपने लोकेशन पे विजेट को भी ऐड कर पाओगे। विजेट पे टैप कीजिए तो यहाँ पे है अलग अलग विजेट। तो मैं यहाँ पे ऐड करूंगा बैटरी का विजेट, टैप कीजिए, इस तरीके से आपको यहाँ पे शो करेगा। इसके अलावा मुझे ऐड करना है रिमाइंडर, तो आप इस तरीके से जो विजेट है ऐड कर पाओगे, आप देख सकते हो। फिर यहाँ पे है कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन, तो आप अपनी जो कॉन्टैक्ट इन्फो है ऐड कर पाओगे। मैं यहाँ पे टाइप करूंगा ES Techno, done करूंगा तो इस तरीके से मेरा नाम यहाँ पे शो होगा, आप देख सकते हो। और ये जो शॉर्टकट है आप इन्हें भी चेंज कर सकते हो, तो आपको टैप करना है और इसके प्लेस पे आपको जो शॉर्टकट ऐड करना है उस पर टैप कीजिए। इस तरीके से शॉर्टकट्स मैंने चेंज कर दिए हैं। फिर आपको करना है डन। जिस तरीके से आपने इसे कस्टमाइज किया है सेम उसी तरीके से आपको मिलेगा ये लॉक स्क्रीन स्टाइल, आप देख सकते हो। शॉर्टकट को यूज करने के लिए आपको ऐसे स्वाइप करना है, आप देख पाओगे टॉर्च ऑन हो चुका है। ऑफ करने के लिए फिर से स्वाइप कीजिए। इस फोन में आपको मिलता है एज पैनल का शानदार फीचर। तो अगर आपको इसे ऑन करना है तो जाना है सेटिंग्स में, डिस्प्ले में एज पैनल्स को ओपन कीजिए। इस टॉगल को आपको ऑन करना है, पैनल्स पे टैप कीजिए और आपको जो पैनल ऐड करने हैं उन्हें इस तरीके से ऐड कीजिए। मैं यहाँ पे ऐड करूंगा पीपल, स्मार्ट सिलेक्ट, टास्क और ऐप्स। बैक जाइए और यहाँ पे है हैंडल। हैंडल को आप यहाँ पे ऊपर नीचे कर सकते हो, एरो पे टैप करके आप देख सकते हो इस तरीके से ड्रैग कीजिए इसे। तो मैं इसे प्लेस करूंगा वॉल्यूम की के सामने, तो वॉल्यूम की के सामने इसे प्लेस कीजिए। ट्रांसपेरेंसी सेट कीजिए हाई पे और विड्थ सेट कीजिए मीडियम पे। तो अगर आप होम पेज पे जाओगे तो यहाँ पे आपको कोई भी एज पैनल शो नहीं करेगा, हालांकि हमने उसे ऐड किया है। बस आपको क्या करना है, वॉल्यूम की के सामने करना है स्वाइप, आपको मिल जाएगा इस तरीके से ये एज पैनल। तो यहाँ पे आपको मिलते हैं काफी सारे अच्छे शॉर्टकट, जैसे कि यहाँ पे है पार्शियल स्क्रीनशॉट का ऑप्शन, तो ये है स्क्वायर रेक्टेंगल के लिए और ये है ओवल राउंड के लिए। इस तरीके से आप जो स्क्रीनशॉट है उसे कैप्चर कर पाओगे स्क्वायर या फिर रेक्टेंगल या फिर ओवल राउंड में। इसके अलावा यहाँ पे है वन टैप स्क्रीनशॉट का फीचर, टैप कीजिए, ये रहा स्क्रीनशॉट। इस फोन में किसी भी ऐप को मल्टी विंडो में ओपन करना काफी आसान है। अगर आपको किसी भी ऐप को मान लीजिए ओपन करना है पॉपअप में तो उसे ओपन कीजिए सबसे पहले। फिर आपको टॉप राइट कॉर्नर से करना है स्वाइप डाउन इस तरीके से डायगोनल में, और ये हो जाएगा पॉपअप में ओपन, आप देख सकते हो। अगर आपको इसे फुल स्क्रीन करना है तो आपको करना है स्वाइप, लॉन्ग टैप करके रखिए और फिर स्वाइप कीजिए। अगर आपको इसे ओपन करना है स्प्लिट विंडो में तो आपको दो फिंगर से करना है बॉटम से स्वाइप अप, फिर आप नीचे किसी भी ऐप को ओपन कर सकते हो मल्टी विंडो में, आप देख सकते हो। फिर यहाँ पे बीच में डॉट्स के आइकन पे टैप करके आप इन्हें स्वैप कर सकते हो, ऊपर नीचे कर सकते हो इस तरीके से।
तो मल्टी विंडो के इन जेस्चर को इनेबल करने के लिए आपको जाना है सेटिंग्स में, एडवांस फीचर्स में, मल्टी विंडो में, और यहाँ पे है स्वाइप फॉर स्प्लिट और यहाँ पे स्वाइप फॉर पॉपअप व्यू, दोनों को ऑन कीजिए। अगर आप गैलरी ऐप को ओपन करोगे तो आप यहाँ पे गौर करोगे आपके सभी एल्बम्स यहाँ पे शो नहीं करेंगे। हालांकि मेरे यहाँ पे कई सारे एल्बम्स है, लेकिन यहाँ पे शो कर रहे केवल 4 एल्बम्स। तो अगर आपको अपने सभी एल्बम्स को यहाँ पे शो करना है तो आपको डॉट्स के आइकन पे टैप करना है और यहाँ पे होगा सिलेक्ट एसेंशियल एल्बम्स, उस पर टैप कीजिए। फिर आपको सभी को टिक करना है और करना है डन। तो आपके सारे एल्बम्स यहाँ पे शो करेंगे, आप देख सकते हो। आप अपने किसी भी एल्बम को यहाँ पे लॉक करके रख सकते हो अपने बायोमेट्रिक और पासवर्ड के साथ, मतलब कि आपके बायोमेट्रिक और पासवर्ड के बिना उस एल्बम को कोई भी ओपन नहीं कर पाएगा। तो इस फीचर को ऑन करने के लिए आपको जाना होगा सेटिंग्स में और यहाँ पे अबाउट गैलरी, इसे ओपन कीजिए और यहाँ पे होगा वर्जन नंबर। आपको इस नंबर पे लगातार 13 बार टैप करना है, 13 टाइम्स। फिर बैक आओगे तो आपको यहाँ पे मिलेगा एक नया ऑप्शन जो है गैलरी लैब्स का, इसे ओपन कीजिए। फिर यहाँ पे आपको मिलेगा ये ऑप्शन एल्बम एंट्री लॉक्स, आपको इसे ऑन करना है, ओके कीजिए। फिर आपको अपने गैलरी आपको करना है रिस्टार्ट, तो इसे क्लोज करके फिर से ओपन कीजिए। अब मान लीजिए आपको किसी एक एल्बम को लॉक करना है तो आपको उस एल्बम पे लॉन्ग टैप करना है, मोर पे टैप कीजिए और यहाँ पे होगा लॉक एल्बम का नया ऑप्शन, उस पर टैप कीजिए। तो आप देखोगे ये जो एल्बम है लॉक हो चुका है, मतलब कि अब इसे कोई भी देख नहीं सकता। और अगर आपको इसे ओपन करना हुआ तो आपको एंटर करना होगा अपने पासवर्ड को, या फिर आपको स्कैन करना होगा अपने फिंगरप्रिंट को, तभी आप उसे ओपन कर पाओगे। अगर आपको इस लॉक के फीचर को डिसेबल करना है इस एल्बम के लिए तो आपको इससे पहले ओपन करना होगा। फिर आपको मिलेगा यहाँ पे अनलॉक का ऑप्शन, तो अनलॉक पे टैप कीजिए, ये रहा अनलॉक एल्बम। अब जो एल्बम है अनलॉक हो चुका है। आप इस गैलरी ऐप में कई सारे फोटोज को एक साथ पीडीएफ में सेव कर सकते हो, तो उसके लिए आपको जाना होगा सेटिंग्स में और यहाँ पे है गैलरी लैब्स, इसे ओपन कीजिए और ये है ऑप्शन सेव एज पीडीएफ, इसे ऑन कीजिए। गैलरी ऐप को कीजिए रिस्टार्ट, क्लोज करके फिर से ओपन कीजिए। तो जिन किसी फोटोज को आपको पीडीएफ में सेव करना है आपको इन्हें करना है एक साथ सिलेक्ट, तो मैं करूंगा इन्हें सिलेक्ट और फिर आपको करना है नीचे क्रिएट पे टैप और यहाँ पे होगा सेव एज पीडीएफ का ऑप्शन, उस पर टैप कीजिए। आपको करना है डिफॉल्ट ऑर्डर, आप इन्हें देख पाओगे इस तरीके से पीडीएफ रीडर में। जैसे कि आपको पता होगा अगर आप कोई भी फोटो डिलीट करते हो, जैसे कि मान लीजिए मैंने यहाँ से इन फोटोज को किया डिलीट, ठीक है। अब अगर आप कोई भी फोटो या वीडियो डिलीट करोगे आपके फोन में तो वो सेव होती है रिसाइकल बिन में 30 दिन के लिए। तो मैं करूंगा डिलीट, तो ये हो जाएंगे मूव रिसाइकल बिन में। तो अगर आप ओपन करोगे रिसाइकल बिन को तो आप देखोगे जो भी आपने डिलीट किए हैं यहाँ पे शो करेंगे। लेकिन आपको पता होना चाहिए कि आपके रिसाइकल बिन की वजह से कितनी स्टोरेज ऑक्यूपाई हो रही है आपके फोन में। तो इसके लिए आपको इनेबल करना होगा एक ऑप्शन को, जिसके जरिए आप जान पाओगे कि रिसाइकल बिन की वजह से आपके फोन में कितनी स्टोरेज ऑक्यूपाई हो रही है। तो आपको जाना है सेटिंग्स में, गैलरी लैब्स में, और यहाँ पे नीचे आपको मिलेगा ये option show trash storage info, इसे ऑन कीजिए। फिर गैलरी को कीजिए रिस्टार्ट, क्लोज करके इसे ओपन कीजिए फिर से।
तो अब आप देखोगे अगर मैं यहाँ पे कोई भी फाइल करूँगा डिलीट तो मुझे यहाँ पे शो किया जाएगा कि स्टोरेज कितनी ऑक्यूपाई हो रही है। आप देख पा रहे हो रिसाइकल बिन में 8.25 MB occupy हो रही है। इस फोन में आपको मिलता है VoNR का फीचर, मतलब कि वॉइस ओवर 5G। तो इसे इनेबल करने के लिए आपको जाना है सेटिंग्स में, कनेक्शंस में, मोबाइल नेटवर्क में और यहाँ पे है VoNR, आपको इसे ऑन करना है। जैसे आप इसे ऑन करोगे ऊपर में आपको यहाँ पे शो करेगा VO 5G। अब इसे ऑन करने का मतलब है कि अगर आप 5G पे होते हो, ऐसे में अगर आपको कोई भी कॉल आता है या अगर आप कॉल करते हो तो आपके फ़ोन में 5G network 4G पे स्विच नहीं होगा, आपका जो नेटवर्क है 5G पे ही रहेगा। मतलब कि आप 5G का यूज़ करते हुए कॉल का यूज़ कर पाओगे और कॉल का यूज़ करते हुए 5G का यूज़ कर पाओगे। आप अपने फ़ोन में वॉलपेपर पैक को इनेबल कर सकते हो, मतलब कि आप चाहो तो एक साथ 15 वॉलपेपर को सेट कर पाओगे और हर बार आप जब अपने फ़ोन को अनलॉक करोगे तो हर बार आपको मिलेगा एक नया वॉलपेपर। तो वॉलपेपर पैक को इनेबल करने के लिए आपको उन वॉलपेपर को सेट करना है। मैक्सिमम आप 15 वॉलपेपर को सेट कर पाओगे। तो मैंने इस तरीके से इन्हें कर दिया है सिलेक्ट। तो 15 वॉलपेपर मैंने सेट कर दिए हैं। फिर आपको करना है मोर पे टैप और यहाँ पे है सेट एज वॉलपेपर, उस पर टैप कीजिए। फिर आपको करना है डन। तो आप देखोगे जब भी मैं अपने फोन को लॉक अनलॉक करूंगा मुझे मिलेंगे अलग अलग वॉलपेपर हर बार। इस तरीके से आप देख सकते हो। आप जब भी किसी भी फाइल को शेयर करोगे, मान लीजिए मैंने यहाँ पे इसे सिलेक्ट किया और मैं करूंगा इसे शेयर, तो आपको यहाँ पे मिलेगी ये शेयर शीट। अब शेयर शीट में आपको ऐसे कई सारे ऐप्स मिलेंगे जो आप यूज नहीं करते शेयर करने के लिए। तो अगर आप चाहो तो अपने हिसाब से ऐप्स को प्लेस कर सकते हो, मतलब कि जो ऐप्स आप यूज करते हो शेयर करने के लिए वही ऐप्स यहाँ पे शो करेंगे। तो आपको मोर पे टैप करना है, पेंसिल के आइकन पे टैप कीजिए। तो मान लीजिए मुझे यहाँ पे ऐड करना है BT, Gmail, Drive, Instagram, इसके अलावा Outlook, Photos, Samsung Notes, Snapchat, WhatsApp. Done करूंगा तो आपने जो ऐप्स यहाँ पे चूज किए वही ऐप्स शो करेंगे, आप देख सकते हो इस तरीके से। बाकी सारे ऐप्स आपको शो करेंगे मोर में। मान लीजिए आपको किसी ऐप को यूज करना है केवल वाईफाई पे, मोबाइल डेटा पे यूज नहीं करना है, या इसका उल्टा अगर आपको उसे यूज करना है केवल मोबाइल डेटा पे, वाईफाई पे यूज नहीं करना है, तो आप ऐसा भी इनेबल कर सकते हो। मान लीजिए मैं चाहता हूँ जो व्हाट्सएप है वो केवल काम करे वाईफाई पे, तो आप ऐसा इनेबल कर पाओगे। आपको जाना है सेटिंग्स में, कनेक्शंस में, डेटा यूसेज में, अलाउड नेटवर्क में, और यहाँ पे आपको व्हाट्सएप को ओपन करना है, मतलब कि व्हाट्सएप पे टैप करना है और आपको सेट करना है वाईफाई ओनली। मतलब कि व्हाट्सएप अब केवल वाईफाई पे ही काम करेगा, मोबाइल डेटा पे काम नहीं करेगा। तो मैंने व्हाट्सएप को ओपन किया, अगर मुझे यहाँ पे कोई भी मैसेज सेंड करना है तो आप देखोगे मेरे फ़ोन में अभी ऑन है डेटा, वाईफाई ऑफ है। तो ऐसे में अगर मैं सेंड करूंगा तो मैसेज सेंड नहीं होंगे, आप देख सकते हो। अगर आपको वाईफाई पे या फिर डेटा पे ब्लॉक करना है उसे आपको, तो आप ऐसा कर पाओगे। लेकिन मान लीजिए मैंने अब यहाँ पे इसे सेट किया है व्हाट्सएप को डेटा ओनली पे, तो अब आप देखोगे ये मैसेज सेंड हो जाएंगे।
इस फोन में आपको मिलता है ग्रामर चेक का फीचर कीबोर्ड में। तो अगर आप टाइपिंग करते हुए कोई भी मिस्टेक करोगे ग्रामेटिकली तो आप उसे करेक्ट कर पाओगे वन टैप में। तो आपको जाना है सेटिंग्स में, लैंग्वेज पे टैप कीजिए, मैनेज इनपुट लैंग्वेज पे टैप कीजिए और आपको यहाँ पे इनेबल करना है इंग्लिश यूएस, इसे ऑन कीजिए, बैक जाइए। फिर यहाँ पे है सजेस्ट टेक्स्ट करेक्शन, इस पे टैप कीजिए। इंग्लिश इंडिया, इंग्लिश यूएस दोनों को ऑन करना है, बैक जाइए। फिर यहाँ पे है थर्ड पार्टी कंटेंट, टैप कीजिए और आपको ग्रामरली को ऑन करना है, एग्री कीजिए। फिर आपको कीबोर्ड को ओपन करना है, ग्लोब के आइकन पे लॉन्ग टैप करना है और आपको सेट करना है इंग्लिश यूएस। तो मान लीजिए मैंने यहाँ पे टाइप किया है how is you, तो यहाँ पे इसके नीचे आपको मिलेगी एक ग्रीन लाइन, आप देख सकते हो। जैसे मैं इस पे टैप करूंगा तो यहाँ पे मिलेगा सजेशन की इसके प्लेस पे आर होना चाहिए। अब मैंने टाइप किया है वेयर are you go, तो गो के नीचे मिलेगी एक लाइन और गो के प्लेस पे आपको मिलेगा यहाँ पे सजेशन गोइंग। दोस्तों तो ये थी वो 20 सेटिंग्स जिन्हें आपको चेंज करना था आपके सैमसंग गैलेक्सी F15 5G में। इसके बाद आप काफी अच्छे से अपने फोन को यूज कर पाओगे। अगर आपको कोई भी सवाल हो तो आप हमें पूछ सकते हो। आप मुझे इंस्टाग्राम पे या फिर ट्विटर यानी कि एक्स पे भी मैसेज कर सकते हो। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।